जब जिंदगी देने पर उतर आती है तो रंक को राजा बना देती है। मोहल्ले में cricket खेलने वाले एक सिंपल से लड़के को मुल्क का सुपरस्टार बना देती है। और जब वही जिंदगी छीनने पर उतर आए तो पहले पहचान, फिर विश्वास और अंत में जगह छीन लेती है। ये कहानी है cricket के किंग यानी king kohli की। एक वक्त था जब cricket की दुनिया में उसका राज हुआ करता था, दुनिया उसके नाम से खौफ खाती थी।
He's their man. He's the one we need to get or put pressure on everyone else.
The big thing he wants to do is put his presence on us, on his game straight away. He wants to show, I'm here to dominate Australia. That's his mindset coming out.
In one-day cricket, he's probably right up there with the very best of all time.
India is very lucky to have someone like Virat Kohli.
It's actually not one word, it's role model.
This bloke is a winner, he wants to win.
You know, Virat Kohli is different, let's accept it. He's a champion player.
I've seen Gavaskar, I've seen Sachin Tendulkar, I've seen Rahul Dravid and this man, you know, right up there with everyone.
Bring it on.
You've got somebody out first ball. I'm there. Come on.
Virat, I love guys like that.
I would say Virat Kohli is the greatest player on the planet now. Full stop. Any form of the game, Kohli is the greatest player on the planet. Full stop.
फिर उसका वक्त बदला, हालात बदले और बदल गए ये लोग। जो दुनिया उसके नाम के नगमे गाया करती थी, वही दुनिया उसे खुलकर ट्रोल करने लगती है। उसके जिंदगी के वो 2.5 साल उसे बहुत कुछ सिखा गए। पहले शतकों का सूखा, फिर फॉर्म पर सवाल, कप्तानी गई, अब उसकी टीम में सेलेक्ट होने पर सवाल थे। हालात इतने गंभीर हो जाते हैं कि जिस टीम का वो कप्तान था, उसी टीम से उसे बाहर निकाल फेंकने की चर्चा होने लगती है।
virat kohli की T20 में जगह बनती है या नहीं?
क्या virat kohli T20 के प्लेइंग 11 से बाहर बिठाए जा सकते हैं?
देखिए, अब तो बैठाए जा सकते हैं।
Not even a single century since 2019, and now some experts are running out of patience, like former captain Kapil Dev.
कोई मीडिया से ट्रोल करने लगता है तो कोई comment बॉक्स में गाली लिखता है, कोई बूढ़ा विराट कहने लगता है तो कोई बेकार का प्लेयर बताने लगा, कोई खुलेआम नचनिया कह रहा था।
virat kohli का डांस देखें,
छमिया नाच रही हूँ,
तो कोई 70 शतकों के सम्राट को cricket कैसे खेलना है ये सिखा रहा था। उसकी जिंदगी कुछ ऐसे वक्त से गुजर रही थी जहां हिम्मतें हार मान जाती है, जहां ना तो मेहनत काम आती है और ना ही मोहब्बत। उसके बैट से ना तो बॉल लग रही थी और ना ही बॉल पर उसका बैट। वो बाउंसर पर बोल्ड हो रहा था, ओवर पिच पर कैच आउट। वक्त का ऐसा आलम आ जाता है कि दुनिया भर के गेंदबाज जिसके नाम से कांप उठते थे, अब उसे कहकर आउट कर रहे थे। cricket के इतिहास में शायद ही किसी ने ऐसा दिन देखा हो जब उसकी पहचान, उसका सम्मान, उसकी परफॉर्मेंस, जब उससे उसका सब कुछ छीन लिया गया हो, उससे वो सब कुछ छीन लिया गया हो जिसके दम पर उसकी सल्तनत चला करती थी, जिसके दम पर वो बादशाह था, जिसके दम पर ये दुनिया उससे खौफ खाती थी, जिस ताकत के दम पर वो शासक था।
लोग उसके एटीट्यूड, उसके एग्रेशन को फेक बताने लगते हैं और उसके फैंस भी धीरे धीरे हार मान रहे थे। criticism की हदें पार हो चुकी थी। लोग उसे छोड़ अब उसके फैंस को टारगेट कर रहे थे।
वर्ल्ड का नंबर 1 प्लेयर भी बाहर बैठ सकता है।
छमिया नाच रही हूँ।
It was a bad shot. I mean, you should ask Kohli what shot he played.
हमारे बड़े प्लेयर यार लंबी हिटें मारने की कोशिश नहीं हो रही, वो क्या कर रहे हैं, दो ले लेते हैं। मैं सोच रहा हूँ यार ये हो क्या रहा है।
Virat kohli के खून के आंसू निकल रहे हैं जो हमको दिख नहीं रहे हैं।
दिख नहीं रहे।
हाँ, virat kohli के खून के आंसू निकल रहे हैं, रन नहीं निकल रहे उसके, क्योंकि खेम से बड़ा हो गया था वो, cricket से बड़ा हो गया था virat kohli.
Kohli नहीं होता तुझसे चेस।
उस पर मीम पर मीम बनाए जा रहे थे और उन्हीं मीम्स पर ये दुनिया हंस रही थी। कोई सजेशन पर सजेशन दे रहा था तो कोई उसके सिलेक्शन पर सवाल उठा रहा था।
इसलिए मेरा मानना है कि अगर सूर्य नंबर 3 पे बल्लेबाजी करते हैं तो वो बेहतर रहेगा एज कंपेयर टू की virat kohli.
यानी उसके खिलाफ उसका सब कुछ था, कोई भी आता ट्रोल कर जाता और मोहल्ले के क्रिकेटर भी उसके लिए एक्सपर्ट बन चुके थे।
पाँव जो है वो पिच तक नहीं गया, आपने दूर से खेला, स्क्वायर की तरफ खेला, ऐसे में एज के चांसेस ज्यादा रहते हैं।
विराट का पैर और उनका बैट ऐसे है।
यूं था
फ्रंट फुट न पहचानने वाला ये शख्स उसके फ्रंट फुट पर सवाल उठा रहा था।
अब आप फ्रंट फुट निकालिए।
कौन सा वाला?
वक्त का ऐसा आलम आया कि सालों की मेहनत से बनाई गई उसकी सल्तनत अब पूरी तरह बिखर चुकी थी। लोग भूल चुके थे कि उसने अपने वतन उनके लिए क्या किया है। अगर उन्हें कुछ याद था तो उस विराट का वो आज। ये कहानी किसी और की नहीं, ये कहानी है cricket के real king the run machine king Kohli की।
तालाब के किनारे कपड़े धोने वाला पत्थर नहीं, लोगों ने उस पत्थर पर उसकी तस्वीर बना दी। उसने कुछ तो ऐसा काम किया होगा ना।
नमस्कार, आप देख रहे हो the documentary. The documentary का special episode the greatest comeback of the king Virat. साल 2019, जगह ईडन गार्डन। यही वो मैदान था जहां विराट का आखिरी यानी 70वां शतक आया था। इस शतक के बाद 2.5 साल बीत जाते हैं, विराट का कोई शतक नहीं। IPL हुआ, IPL में भी कोई खास परफॉर्मेंस नहीं। t20 world cup और t20 world cup में पाक के सामने भारत की शर्मनाक हार। इस हार ने संपूर्ण भारत को झकझोर दिया।
और इन्होंने तो किया है, तो मेरे पे क्यों गुस्सा दिखा रहे हो? आप पे क्यों गुस्सा दिखा रहे हो?
T20 के बाद वनडे से कप्तानी चली गई।
T20 captaincy को छोड़ने की मैंने पहले BCCI से कम्युनिकेट किया कि मेरा ये पॉइंट ऑफ व्यू है, ये डिसीजन है और इन रीजंस की वजह से मैं ये करना चाहता हूँ। तो उसको बहुत एक अच्छे तरीके से रिसीव किया गया। उसमें कोई ऑफेंस नहीं थी, उसमें कोई हेजिटेशन नहीं थी। उसमें मुझे ये नहीं कहा गया था कि आप T20 captaincy ना छोड़िए, बल्कि उसको बहुत अच्छे से रिसीव किया गया कि बहुत एक प्रोग्रेसिव स्टेप है।
I mean, 6 महीने पहले Kohli was looking forward to leading India in ODI and Test, and now he is not the captain of any format.
Of 2017 Champions Trophy, semis of World Cup, finals of Test Championship, and I was considered as a failed captain. So
BCCI versus Virat हुआ। कई महीनों तक BCCI versus Virat चला। अंत में टेस्ट कप्तानी से इस्तीफा। अब दुनिया में BCCI versus Virat चल रहा था। हर न्यूज, हर अखबार में BCCI versus Virat छप रहा था। इन्हीं खबरों के बीच अब तैयारी होने लगती है विराट के रिप्लेसमेंट की। कोई श्रेयस को सजेस्ट कर रहा था तो कोई सूर्या को, कोई गिल को अगला विराट बता रहा था तो कोई बाबर को विश्व cricket का नया किंग बना रहा था। जितने लोग उतने सजेशन, लेकिन सबके सामने फिर वही सवाल, आखिर कौन करेगा विराट को विराट के रहते रिप्लेस? कौन बनेगा इतनी बड़ी सल्तनत, इतने बड़े साम्राज्य का शासक? कौन बनेगा नए भारत की नई पहचान? सजेशन पर सजेशन मिल रहे थे, सिलेक्शन पर सिलेक्शन हो रहे थे। पूरी दुनिया मान चुकी थी कि अब विराट की कहानी खत्म। उधर कई साल बीत चुके थे, लेकिन विराट के बल्ले से एक भी शतक नहीं। cricket पंडितों को अब पूरी तरह विश्वास हो चुका था कि cricket का किंग विराट विराट नहीं रहा, और ना ही उसमें पहले वाला बल और ना ही उसमें पहले वाली बात रही। पर कहानी अगर यहीं खत्म हो जाती तो ये इतिहास कहता कि हार गया cricket का king. But history was wrong because he will back with bang. Asia Cup 2022, he made 100। उसने T20 cricket में अपना पहला और विश्व cricket में 71वां शतक जमाया। उसके बाद कंगारुओं के खिलाफ घरेलू सीरीज में शानदार परफॉर्मेंस, फिर T20 world cup 2022, and he proved the suggestions were wrong. No one can replace him because the king of cricket only one piece. Bharat Pak के इस मैच से पहले पाक को अपनी शक्ति, अपनी ताकत, अपने पेस अटैक पर घमंड था। पाक का ये घमंड अपने चरम पर था। पाक अपने वर्चस्व को स्थापित कर भारत को अंदर से तोड़ना चाहता था और इसकी शुरुआत हो चुकी थी वर्ष 2021 से। मेलबर्न के इस मैदान में पाक एक बार फिर अपने पेस अटैक के दम पर भारत को शर्मसार करना चाहता था। 160 रनों के इस लक्ष्य में भारत बैक टू बैक अपने बड़े विकेट खो रहा था। पहले राहुल, फिर रोहित, फिर अक्षर। भारत का हर बड़ा प्लेयर उस दिन पाक गेंदबाजों के सामने घुटने टेक रहा था। मेलबर्न के उस मैदान में इन रोशनियों के बीच एक घनघोर अंधेरा था। पहली बार उस मैदान में सन्नाटा था। बिखरते भारत की यह दुर्दशा उस मैदान में अकल्पनीय, अविस्मरणीय, असहनीय थी। भारत को अब जरूरत थी एक उम्मीद, एक चिंगारी की, और विराट को जरूरत थी उसके पलटवार, उसके comeback की। दुनिया की सांसें थम चुकी थी।
मैदान में बैठा हुआ हर शख्स कोई अपने खुदा से दुआएं मांग रहा था तो कोई अपने भगवान से प्रार्थना कर रहा था। मैदान पर इमोशंस अपने चरम पर थे। भारत की लाज विराट के कंधों में थी। पाक की ये चाल, पाक का वर्चस्व, पाक का पेस अटैक अपने चरम पर था। दुश्मन के मंसूबों में भारत की हार थी। cricket देख रहा हर cricket प्रशंसक, उसके आंखों में एक उम्मीद, बस एक ही आस थी, अगर विराट है मैदान पर तो भारत ही है सम्राट इस ब्रह्मांड पर। जब सब कुछ भारत के खिलाफ था तब पाक के सामने भारत का विराट था। मैदान में लहराता भारत का ये झंडा, उसके सम्मान में उस दिन वो विराट था और उसके इन दो छक्कों के इस्तकबाल में सारा का सारा हिंदुस्तान खड़ा था। मीडिया, news रिपोर्टर, हर किसी के बयान बदल चुके थे।
It was one man who stood tall, and when the chips were down, it was King Kohli that held fort at the other end, where Kohli's Virat innings at the Melbourne Cricket Ground stole the game away from Pakistan.
Beat Pakistan of the very last ball of the match to register a thrilling 4-wicket win against arch rivals Pakistan.
Virat Kohli led Team India to an emphatic victory against Pakistan in Melbourne.
उसने रुख मोड़ दिया उन तूफानों का, घमंड तोड़ दिया रफ्तारों का, दिल जीत लिया हजारों का। दुनिया युगों युगों तक सुनती रही इन दो छक्कों की कहानी। cricket में शॉट्स तो बहुत लगते हैं, पर cricket के कुछ ही शॉट्स हमेशा हमेशा के लिए अमर होते हैं। इन दो छक्कों की कहानी दुनिया कभी नहीं भूलने वाली। रोल कर रहा हर शख्स अब विराट के फैन बन चुके थे। उस झंडे के सम्मान में भारत का विराट खड़ा था और उसके इन दो छक्कों के इस्तकबाल में सारा हिंदुस्तान खड़ा था। मीडिया, news रिपोर्टर्स, हर किसी के बयान बदल चुके थे। क्या चीज है विराट, वो उस दिन समझ चुके थे। जो बदलना चाहते थे विराट को, वो अपना बयान बदल चुके थे। हेटर्स भी अब उसके फैन बन चुके थे।
Seen the greatest game of cricket I've ever seen in my entire life.
वक्त पर Character बाहर आते हैं और उसका नाम virat kohli है। आज मेरे ख्याल में ज़िंदगी की सबसे बड़ी इनिंग्स वो खेल गए।
virat kohli match ले गया आपसे और इतना बड़ा नाम, उस नाम ने, virat kohli ने इंडिया को ये मैच जितवा दिया।
And Virat Kohli, like you said, rightly so, कि aliens do walk among us. He is one of the best ever I've seen in the recent.
Bharat की जीत चाहने वाला हर शख्स विराट के सम्मान में था। उस पर मीम चलाने वाले ये मीम पेज उस दिन उस पर मोटिवेशनल कोट छाप रहे थे। cricket के भविष्यवक्ता अपनी भविष्यवाणी बदल चुके थे। cricket के ये दिग्गज उस दिन उसके नाम का जाप कर रहे थे। भारत की जीत चाहने वाला हर शख्स उस दिन जय विराट जय विराट कह रहा था।
That proves why is called King Kohli. I mean, that's for a reason, and you all saw that. I mean,
today the Kohli prove is he is the King Kohli, he is the king of cricket.
Until Kohli is there, we will win. We will always win.
जब तक कोहली क्रीज में है, we always have a chance.
Virat Kohli को किंग किसी रीजन की वजह से बोलते हैं भाई। उसने जो अपनी बैटिंग दिखाई है, पता चल गया कि भाई उसका क्लास क्या है।
भाई king kohli ने हारिस रऊफ को जो दो छक्के मारे ना, वही गेम पलट गई।
king kohli चेज मास्टर हमेशा की तरह, जब भी टीम मुश्किल में होती है एक ही नाम आगे आता है, king kohli.
राजा है राजा, राजा ने आज बजाया पाकिस्तान का बाजा।
उम्मीद है कि हमारी आवाज़ हमारे अंदाज में हमारी ये मैच स्टोरीज, ये मैच डॉक्यूमेंट्रीज आपको पसंद आ रही होंगी। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें हमारे चैनल the documentary को एंड हमें इंस्टा में भी जरूर फॉलो करिए, क्योंकि हमें वहाँ भी आपके प्यार की ज़रूरत है। तो हंसते रहिए, खेलते रहिए और देखते रहिए the documentary, हमारी आवाज़ हमारे अंदाज में।